नशे की हालत में डेड़ साल पहले घर छोड़ी हुई पत्नी को सबक सिखाने के लिए एक पती ने दादर और कल्यान रेलवे स्टेशनों को बम से उड़ाने की धमकी दी लेकिन नाला सोपारा की पेलहार पुलीस ने महस दो घंटे में आरोपी को ढून निकाला शुक्रवार रात करीब 11 बजे मीरा भाइंदर वसई विरार पुलीस कमिशनरेट के कंट्रोल रूम में एक गुमनाम कॉल आई फोन करने वाले आरोपी विकाश शुकला ने दादर और कल्यान रेलवे स्टेशनों को बम से उड़ाने की धमकी दी इससे पुलीस तंत्र सतर्क हो गया फोन नाला सोपारा इलाके से आया था इसलिए पेलहार पुलीस इसकी जाँच में जुट गई वरिष्ट पुलीस निरिक्षक जीतेंद्र वनकोटी और पुलीस उपनिरिक्षक तुकाराम भुपाले ने रात भर तक्नी की विशलेशन कर जाँच शुरू की आरोपी का मोबाइल नमबर बन था पुलीस को जब इस फोन की जानकारी मिली तो उसका पता केवल ओम शिवसाई चाल था इसलिए पुलीस टीम ने रातो रात इलाके में ओम शिवसाई नाम की सभी चाली से डाल दी इसी दौरान पुलीस को सीसी टीवी में एक संदिग्ध नजर आया इससे पुलीस का काम आसान हो गया और उसे नाला सोपारा के बिलाल पाड़ा से गिरफतार कर लिया गया